देखिए, बहुत सारे साथी PFMS पर जो FundingAgencySubmittedDesable के जो ब्लू कलर को लेकर परेशान थे, हाईलाइटेड नहीं हो रहा था, तो उसकी समस्या का समाधान हम बता ही चुके हैं। उनको आपको केवल सबमिट करके छोड़ देना था और वो आपके ब्लॉक या डिस्ट्रिक्ट लेवल से अप्रूव की जानी थी। ठीक है, तो इस तरह से देखेंगे एक साथी की थी वो ब्लॉक या डिस्ट्रिक्ट लेवल से अप्रूव कर दी गई है। तो इस तरह से आपकी जो PFMS की एडमिन आईडी है उसके मोबाइल और ईमेल के सामने ग्रीन टिक और अप्रूव लिखकर आ रहा होगा। दूसरी बात यहाँ पर एक और आ रही है, कई सारे साथी कमेंट कर रहे हैं कि यहाँ पर जो स्टेटस दिखा रहा है वो डिसेबल्ड दिखा रहा है। ये जो है PFMS की जो स्कूल की एडमिन आईडी है उस पर यहाँ पर ये दिखा रहा है। आप ध्यान रखिएगा, आपकी चाहे डाटा अप्रूवर आईडी हो या चाहे डाटा ऑपरेटर आईडी हो या आपके स्कूल की मेन एडमिन आईडी हो, उसमें अगर आपका ये स्टेटस डिसेबल्ड दिखा रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है, आइए इस वीडियो में बताते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आपको वीडियो में बताई गई जानकारी समझ में आती है, आपको मदद मिलती है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, Share करें और पहली बार चैनल पर विजिट करें तो Subscribe करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। आपकी जिस आईडी में भी ये स्टेटस डिसेबल दिखा रहा है उस आईडी से आपको लॉगिन कर लेना है और उसके बाद लेफ्ट साइड में नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखेंगे अगर आपकी एडमिन आईडी में दिखा रहा है तो यहाँ पर एडमिन आईडी लॉगिन करेंगे, तब आपको यहाँ मास्टर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद यूजर्स पर क्लिक कर लेना है। इस तरह से ये हट जाएगा, टैप कर देंगे साइड में तो, और मैनेज पर क्लिक करना है। यहाँ आपको कुछ भी नहीं भरना और सर्च पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपकी सभी आईडीज वो ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑपरेटर और अप्रूवर की आईडी है उनका स्टेटस यहाँ पर इनेबल्ड दिखा रहा है और जो मेन एडमिन आईडी है उसके सामने अप्रूव्ड दिखा रहा है। तब आपको क्या करना है, जिस एडमिन आईडी में या जो भी आईडी आपकी डिसेबल्ड है उसका जो यूजर नेम रेड कलर का आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर my profile open हो जाएगी। नीचे स्क्रॉल करेंगे, अभी देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस डिसेबल्ड है। अब आपको क्या करना है, यहाँ इनेबल ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आएगा are you sure you want to enable, okay कर देंगे। इस तरह से लिख कर आ जाएगा यूजर इनेबल्ड सक्सेसफुली। अब आपकी जो मेन एडमिन आईडी है, जो भी आईडी डिसेबल थी वो इनेबल हो जाएगी और आप सही से कार्य कर पाएंगे। नीचे स्क्रॉल करके भी देख सकते हैं अब स्टेटस इनेबल्ड आ चुका है। और उसके बाद सभी आईडीज की डिटेल्स में भी आप देख सकते हैं, अभी यहाँ पर अप्रूव्ड आ रहा था, अब स्टेटस में उसके सामने इनेबल्ड आने लगा है। तो इस तरह से इनेबल करना ज़रूरी है, यानी एक्टिव करना ज़रूरी है, तभी आप वर्क कर पाएंगे। तो इस तरह से इस समस्या के समाधान भी आप तुरंत कर सकते हैं।